Hello students, welcome to our channel Let's Discuss. और आज हम directorate of education GNCT of Delhi के worksheet number 39 को Discuss करने जा रहे हैं, जिसकी डेट है सेकेंड अक्टूबर 2020। ये वर्कशीट है क्लास 10th के लिए, सब्जेक्ट है साइंस। तो स्टूडेंट सबसे पहले आप यहाँ अपना नेम मेंशन करेंगे, अपने क्लास टीचर का नेम मेंशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के वर्कशीट का जो टॉपिक है वो है carbon and its compounds chapter से saturated hydrocarbon and unsaturated carbon compounds. Okay, तो आज आपको जो पढ़ना है वो क्या है, saturated hydrocarbons and unsaturated hydrocarbons compounds. Okay, as we have studied till now, hydrocarbons are the molecules containing hydrogen and carbon atoms that are bonded to each other and may or may not contain other atoms. Okay, तो अभी इससे पहले आप वर्कशीट में पढ़ चुके हैं हाइड्रोकार्बन्स के बारे में। क्या होते हैं hydrocarbons? Organic compound which contain carbon and hydrogen atoms. Okay, these hydrocarbons are classified into two distinct categories. तो ये जो हाइड्रोकार्बन्स हैं वो दो कैटेगरी में यहाँ डिवाइड है, which are saturated and unsaturated hydrocarbons. चलिए देख लेते हैं सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं। Saturated hydrocarbons, hydrocarbons in which all hydrogen and carbon atoms are bonded with single bond. Okay, तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में जो हाइड्रोजन और कार्बन एटम्स के बीच में जो बॉन्ड होता है, कोवैलेंट बॉन्ड होता है, वो कैसा होता है? सिंगल बॉन्ड होता है। ओके, वो कैसा होता है? सिंगल बॉन्ड होता है। Unsaturated hydrocarbon in which all carbon atoms are bonded together with double or even triple bonds. Unsaturated hydrocarbons में जो कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्ड होता है वो कैसा होता है? डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड्स होते हैं। ठीक है, और ये जो कंपाउंड्स होते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, ये ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं सैचुरेटेड कंपाउंड से। तो सैचुरेटेड कंपाउंड में क्या होगा आपका? कार्बन कार्बन से सिंगल बॉन्ड होगा, इवन कार्बन और हाइड्रोजन से भी क्या होगा? सिंगल बॉन्ड होगा। ठीक है, और अनसैचुरेटेड में क्या होगा? कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होगा या फिर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होगा। ओके, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं नेम एंड जनरल फॉर्मूला। ठीक है, तो जो आपका सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है उसमें कौन से आते हैं? अल्केन्स। ठीक है, इसका नेम क्या हो गया? अल्केन। और इसका जो जनरल फॉर्मूला है वो क्या है? C N H two N plus two. ये स्टूडेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। इससे आप बहुत सारे आगे मॉलिक्यूलर फॉर्मूले या फिर नेम लिख सकते हो।
ऑन सेकेंड हैंड आपके पास है अनसैचुरेटेड कंपाउंड, उसमें आपके पास क्या है, अल्कीन, ठीक है। इसका नेम अगर हम देखें तो क्या है, अल्कीन एंड अल्काइन, ठीक है। अल्कीन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C N H two N, okay, इसमें डबल बॉन्ड है। अल्काइन में आपके पास क्या है, ट्रिपल बॉन्ड, और इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C N H two N minus two. यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, जो एन है, एन की वैल्यू 1 2 3 सो ऑन ये होगी, और आप फॉर्मूले में पुट करोगे, जैसे अगर एन की वैल्यू आपने 2 ली है, ठीक है, तो आप फॉर्मूला अगर अल्केन का बना रहे हो तो क्या बन जाएगा, C two H two into two plus two, तो ये हो जाएगा C two H two into two, okay, two into two, four plus two six, तो ये बन जाएगा S two, sorry, C two H six, जो कि क्या है आपका इथेन, ओके। तो आप ऐसे फॉर्मूले, मॉलिक्यूलर फॉर्मूले बनाओगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं, यहाँ पे आपके पास एग्जाम्पल है जैसे मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ठीक है। अल्कीन के फॉर्म, अल्कीन जो है उसका एग्जाम्पल हो गया इथीन, सी टू एच सिक्स। अब यहाँ पे देखिए फॉर्मूला क्या था, C N H H two N, ठीक है। तो यहाँ पे अगर सी टू रखा गया तो एच क्या हो जाएगा, 4, तो ये क्या बनेगा आपका इथीन, ठीक है। मिनिमम यहाँ पे हम जो एन रख सकते हैं वो क्या रख सकते हैं, 2, और अल्काइन में हम जो मिनिमम रखेंगे वो भी क्या रखेंगे हम, यहाँ पे क्या रखेंगे, 2। चलिए, तो अल्कीन के एग्जाम्पल्स हो गए आपके इथीन, प्रोपीन, और यहाँ पे अल्काइन के जो हो गए वो क्या हो गया, इथाइन एंड प्रोपाइन, ओके। चलिए आगे देखते हैं electron dot structure. Electron dot structure में आपके पास अगर यहाँ देखें मीथेन, मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर, ठीक है। यहाँ सी, सी के, अ, जो, अ, इलेक्ट्रॉन होंगे कितने होंगे, 4, ठीक है, जो क्रॉस का साइन शो कर रहे हैं। और इसके बाद जो एच है वो क्या है, 1 1, उसकी जो, अ, इलेक्ट्रॉन होगी वो कितनी होगी, 1 1 शो करेंगे। और यहाँ पे जो कार्बन और हाइड्रोजन जो बॉन्ड बनाता है, अ, जो कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, जो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करता है, तो यहाँ पे अपने वैलेंसी को कंप्लीट करने के लिए ये क्या करेगा, शेयरिंग करेगा, ठीक है। तो ये इस तरह से कुछ इसका जो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनेगा। ऐसे ही आपका इथीन हो गया। इथीन में क्या हो जाएगा, जो कार्बन कार्बन के बीच में क्या हो जाएगा, दो बॉन्ड बन जाएंगे, ठीक है, दो बॉन्ड या दो यहाँ पे पेयर बन जाएंगे इलेक्ट्रॉन शेयरिंग के, ओके। इथाइन में ऐसे आपके पास क्या बन जाएंगे, 3 बॉन्ड्स बन जाएंगे, 3 पेयर बन जाएंगे इलेक्ट्रॉन शेयरिंग के। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम चेन स्ट्रक्चर।
There are carbon compounds methane, ethane and propane containing respectively 1, 2 and 3 carbon atoms. Such chains of carbon atoms can contain many more carbon atoms. तो चेन स्ट्रक्चर में क्या होता है कि जो आपके पास यहाँ पे कार्बन के कंपाउंड्स जैसे मीथेन हो गया, इथेन हो गया, ठीक है, इसका फॉर्मूला आप यहाँ पे आपको पता चल गया फॉर्मूला क्या होता है, जनरल फॉर्मूला से आप इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद जो स्ट्रक्चर है, जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह का है, चेन टाइप का है, ठीक है, कि जो कार्बन्स हैं वो एक चेन में लगे हुए हैं और बाकी जो इसके पास वैकेंट जो वो है पोजीशन है उस पर क्या है, हाइड्रोजन अटैच है, ठीक है, और ये चेन कितनी भी लंबी हो सकती है, कार्बन कार्बन की एक सिंगल चेन है, ठीक है। तो ये जिस टाइप का स्ट्रक्चर बनेगा वो किसमें आएगा, चेन स्ट्रक्चर में। ओके, नेक्स्ट है branch structure. The carbon skeleton with four carbon atoms of butane show two different possible skeletons, ठीक है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल यह है ब्यूटेन। अब ब्यूटेन का फॉर्मूला क्या होता है, ब्यूटेन का फॉर्मूला होता है सी फोर एच टेन, ठीक है, ब्यूटेन। अब यहाँ पे चेन स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं क्या कैसे स्ट्रक्चर है इसका सी फोर एच टेन का, और इसे ही हम किसमें बना सकते हैं, ब्रांच स्ट्रक्चर में भी बना सकते हैं, ठीक है। ब्रांच स्ट्रक्चर में वो कुछ इस तरह का बनेगा, ठीक है। इसमें क्या है, जो ये वाला सी है आपका यहाँ पे, इससे दो ब्रांचेस निकाल गई और यहाँ से क्या है सी अटैच्ड है, ठीक है। और इसके बाद जो भी वैकेंट है उन सब में क्या है, यहाँ पे टू टू एच, ठीक है, बैलेंस इज फोर, क्योंकि फोर कंप्लीट करनी है कार्बन की, तो उसके हिसाब से यहाँ पे जो भी वैकेंट बच रहा है वहाँ पे क्या है आपका कार्बन अटैच है, ओ सॉरी हाइड्रोजन अटैच है, ओके। तो ये इस टाइप की जो स्ट्रक्चर बनेगी आपकी वो कैसी होगी, ब्रांच स्ट्रक्चर, ठीक है, जिसमें जो कार्बन कार्बन के ब्रांचेज होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक ही फॉर्मूला था, फॉर्मूला क्या था, C four H, okay. And यहाँ पे जो स्ट्रक्चर बने वो दो टाइप के बने, चेन स्ट्रक्चर भी और ब्रांच स्ट्रक्चर भी। तो ऐसे कंपाउंड्स, ठीक है, विद जो कि क्या होते हैं, जिनके मॉलिक्यूलर जो स्ट्रक्चर फॉर्मूला होता है वो सेम होता है और स्ट्रक्चर जिनके क्या होते हैं डिफरेंट होते हैं, ठीक है, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, structural isomers. Such compounds with identical molecular formula but different structures are called structural isomers, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आइसोमर्स आपको बनाने के लिए आ सकते हैं, तो आपको उसमें डिफरेंट डिफरेंट क्या करना पड़ेगा, स्ट्रक्चर बनाने पड़ेंगे, ठीक है। आप चेन स्ट्रक्चर बना दीजिए, एक ब्रांच स्ट्रक्चर बना दीजिए। ब्रांच में अगर लंबी चेन है, ठीक है, तो आप उसके और भी बहुत सारे ब्रांचेस बना सकते हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ring structure. Some compounds have carbon atoms arranged in the form of a ring, ठीक है। Example, cyclohexane has molecular formula C six H twelve and the following structure, ठीक है। साइक्लोहेक्सेन हो गया यहाँ पे, जिसका फॉर्मूला दे रखा है सी सिक्स एच ट्वेल्व, ठीक है। और इसका जो, अ, स्ट्रक्चर बन रखा है वो कुछ इस तरह बन रखा है। साइक्लो का मतलब ये है कि एक साइकिल में है, ठीक है। जो कार्बन कार्बन के, अ, जो आपके बॉन्ड बनेंगे वो साइक्लिक बनेंगे, ठीक है। जो एक जहाँ से स्टार्ट हुआ है वहीं से वो फिनिश होगा, एक लूप बनेगा और इसी में जो हाइड्रोजन्स होंगे वो अटैच होंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से इसका फॉर्मूला बनेगा जो कि क्या है, साइक्लोहेक्सीन, ठीक है। और ये क्या है, सिंगल बॉन्ड से बने हुए हैं। ओके, नेक्स्ट है they can be saturated और अनसैचुरेटेड। रिंग स्ट्रक्चर में आपके सैचुरेटेड कंपाउंड्स भी बन सकते हैं और अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स भी बन सकते हैं। जैसे बेंजीन, बेंजीन क्या एक अनसैचुरेटेड कंपाउंड है जिसमें क्या होता है आपका डबल बॉन्ड आता है। अब यहाँ पे आप इसको थोड़ा सा जूम करके यहाँ पे देख लेते हैं हम, ठीक है। इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C six, C six H six, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इसका साइक्लिक बनेगा और इसका नेम जो होगा वो क्या है, बेंजीन, ठीक है। सी, और यहाँ पे देखिए वैलेंसी यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, यहाँ पे दो बॉन्ड, यहाँ पे भी अल्टरनेटिव में इसके क्या लगेंगे आपके दो कार्बन के बॉन्ड लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सी की जो, जो फोर, अ, आपके वैलेंसीज होगी वो कंप्लीट हो गया, हाइड्रोजन का टू कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इस टाइप का कुछ जो स्ट्रक्चर है वो आपके किसमें बनेगा, साइक्लिक या फिर रिंग स्ट्रक्चर में। ओके, चलिए नेक्स्ट पढ़ लेते हैं हम functional groups. In a hydrocarbon chain one or more hydrogen can be replaced by halogens, oxygen, nitrogen, sulfur such that valencies of carbon remains satisfied. तो हाइड्रोकार्बन जो चेन है उसमें एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन को रिप्लेस करके वहाँ पे कोई हेलोजन अगर अटैच्ड होता है या ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर, ये, अ, जो ग्रुप्स हैं ये अटैच होते हैं तो और क्या करते हैं हमारी जो कार्बन की वैलेंसी है उसको भी सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है। तो these replacing hetero, hetero atoms, इन्हें हम क्या कहेंगे, hetero atoms and the group containing these confer specific properties of the compound. तो जब हाइड्रोकार्बन में ऐसे क्या हेट्रो एटम्स अटैच होंगे तो वो जो कंपाउंड फॉर्म करेंगे उन कंपाउंड की क्या होगी, कुछ डिफरेंट प्रॉपर्टीज होंगी, ठीक है, कुछ डिफरेंट प्रॉपर्टीज होंगी regardless the length, nature of the carbon chain and hence the, uh, and hence are called functional groups. कितनी भी लंबी अगर वो हाइड्रोकार्बन की चेन है, अगर उसमें हेट्रो एटम्स अगर अटैच है तो वो उसी का नेचर शो करेंगे, ठीक है। वो जो हेट्रो एटम्स अटैच है उसी का नेचर शो करेंगे, उसी की प्रॉपर्टी शो करेंगे और hence are called functional groups. और ऐसे जो आपके चेन होंगे कार्बन के उन्हें हम क्या कहेंगे, फंक्शनल ग्रुप। अब ये बहुत फंक्शनल ग्रुप है, हम आगे पूरी लिस्ट पढ़ते हैं फंक्शनल ग्रुप की। तो यहाँ पे देखिए हेट्रो एटम्स, यहाँ पे क्लोरीन है, ब्रोमीन है, ठीक है, या और आगे क्या है आपके पास, क्लास ऑफ कंपाउंड्स क्या बनाएँगे, हेलोजन्स, ठीक है। और ये जो फॉर्मूला होगा फंक्शनल ग्रुप का वो कैसे होगा, अगर क्लोरीन है तो क्लोरीन अटैच होगा कार्बन, हाइड्रोकार्बन चेन में, अगर ब्रोमीन है तो ब्रोमीन अटैच होगा, ठीक है। ऑक्सीजन में कितने बन जाएँगे आपके, ऑक्सीजन में बहुत सारे कंपाउंड्स बन जाएँगे, जैसे अल्कोहल है, अल्डिहाइड है, ठीक है, उसके बाद आपके कीटोन है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, और इसके आपके पास क्या है, फंक्शनल ग्रुप भी है, ठीक है। अल्डिहाइड में आपके पास क्या है, C H double bond O, ठीक है। कीटोन में आपके पास क्या है, सी डबल बॉन्ड ओ। यहाँ पे जो सी है ये क्या होगा, आपकी कार्बन, जो हाइड्रोकार्बन चेन बनेगी उसमें लास्ट में नहीं आ सकता, फर्स्ट या लास्ट में, ये बीच में होगा, क्योंकि इसके दोनों साइड क्या है, कार्बन्स अटैच्ड होंगे, ठीक है। ऐसे ही जो कार्बोक्सिलिक है वो क्या है, C O double bond O H, ठीक है। ये आपका क्या बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चंस देख लेते हैं। Question number 1, draw the electron dot and bond structure for pentane and second is propene, ठीक है। तो पेंटेन का सबसे पहले फॉर्मूला क्या होगा, सी, सी फाइव एच ट्वेल्व, ठीक है। इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर कैसे होगा आपका, कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। यहाँ पे आप इसको शो भी कर सकते हैं इस टाइप से सर्कल करके, जो शेयरिंग शो हो रही है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, electron dot structure of pentane, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं इसी का जो बॉन्ड स्ट्रक्चर होगा वो क्या होगा, सिंपली जो इलेक्ट्रॉन्स थे, जो पेयर है उसमें आप क्या बना सकते हो, बॉन्ड। बॉन्ड क्या होता है, बॉन्ड पे आपके दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। एक बॉन्ड जो होता है वो दो इलेक्ट्रॉन को शो करता है, तो यहाँ पे आप ऐसे बॉन्ड शो कर सकते हैं। तो ये आपका हो गया बॉन्ड स्ट्रक्चर। नेक्स्ट है प्रोपीन। प्रोपीन का फॉर्मूला क्या होगा, molecular C three H six, ठीक है। और इसका जो पहले डॉट स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बनेगा और जो बॉन्ड स्ट्रक्चर है वो आपका इस तरह से बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। Second question, draw the electron dot and bond structure for ethane. How many bonds are necessary between the two carbon atoms in order to satisfy their valencies, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बोल रहा है कि इथेन का क्या बनाना है आपको, dot structure and bond, bond structure. तो ये आपका डॉट स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप शेयरिंग भी शो कर सकते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से। और ये हो गया आपके कार्बन के, ठीक है। चलिए, और ये आपका क्या है, बॉन्ड स्ट्रक्चर है। अब यहाँ पे पूछा गया है आपको एक और question, how many bonds are necessary between the two carbon atoms in order to satisfy their valencies. अब देखिए इथेन है, इथेन क्या है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। अब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड चाहिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट होगी वो क्या होगी, सिंगल बॉन्ड की, ओके। तो single bond is necessary between the two carbon atoms in order to satisfy their valency, okay.
Third question is write the molecular formula of cyclopentane and also draw its bond structure. तो साइक्लोपेंटेन का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, सी फाइव एच टेन, और इसका जो बॉन्ड स्ट्रक्चर होगा वो कुछ, कुछ इस तरह से होगा, ठीक है। आपके पास यहाँ पे क्या हो जाएंगे, अ, सिक्स कार्बन के एटम्स, सॉरी फाइव कार्बन के एटम्स होंगे, ठीक है, और सभी जो कार्बन एटम्स हैं उस पर क्या होंगे, दो हाइड्रोजन आपके अटैच होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं question. Question number 4, differentiate between saturated and unsaturated hydrocarbons. तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं, it consist only a single bond between carbon atoms, and unsaturated hydrocarbons which consist double और ट्रिपल बॉन्ड बिटवीन कार्बन एटम्स, ठीक है। एग्जाम्पल भी यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं, जैसे सैचुरेटेड में क्या आ गया आपका मीथेन, ब्यूटेन, और अनसैचुरेटेड में propene, ethyne. Okay, fifth question is what are the functional groups, what is the formula of functional group of alcohol and aldehyde. तो फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं, in hydrocarbon chain one और more hydrogen can be replaced by hetero atoms, ठीक है, हेट्रो एटम्स जो कि क्लोरीन, ब्रोमीन या फिर आपके ऑक्सीजन हो गया, ठीक है, and contain specific properties to the compound are called functional groups, ठीक है। तो ये हो गया आपका फंक्शनल ग्रुप्स। और इसके अलावा जो अल्डिहाइड और अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप होगा, जो फॉर्मूला होगा वो क्या है आपका, अल्कोहल का क्या है कि हाइड्रोकार्बन के साथ ओ एच अटैच होगा, और अल्डिहाइड का क्या होगा, C single bond H double bond O, ठीक है। तो चलिए आज की वर्कशीट यहीं पे फिनिश होती है। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई हों। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, bye bye, take care.